इस छोटे से फैन को हमने कबाल से खरीदा है, यह किसी मसीन में लगा हुआ था, यह कबाल में आपको हमने इसको खरीद लिया था, आगे वीडियो में हम इसकी रिपेरिंग करके दिखाएंगे, यह समझ लिजे कि यह एक मिनी फैन है, लाइट ना होने के यह राहत जरूर दे जाएगी, और यह चलने में आर्पियम इसका बहुत तेज है, इस फैन को हमने कबाल से लिया है, कबाल में हमको यह मिल गया था, इसको हमने खरीद लिया था, अब इसका मैं खोल ला हूँ पिंस, खोल लरके इसको चेक करेंगे कि इसकी सप्लाई कहां से देना है, क्योंकि यह लगवख में लग रहा है, और इसके जो बीसी फैन लगे हैं यह बारा बोल्ट के हैं, ति यह कहीं ना कहीं सब बारा बोल्ट सप्लाई इसको दी जाती होगी, ति इसलिए हम ऐसे चकरेंगी छे फैन हमारी एक साथ चल जाएं बारा बोल्ट से, यह हमारी फ्यूज है, फ्यूज हमारी प्लस की होती है, अब इसको हम देख रहे हैं कि कहां से इसको सप्लाई दें, ताकि हमारा छे फैन एक साथ में चल जाएं, अब हम इन तीनों फ्यूजों को एक साथ एक में जोड़ देंगे, ताकि हमारी एक सप्लाई यहां से प्लस की निकल जाए, इसको गया मैंनस का ढोर चाहां जाना लाउत होट ज्मारी को मैंनस काससे दें लगे ह pyt दो से हमें माइ डूंड जो जगए देखते हैं यहां मिल जाएगा इसको कार्यक में कर हम ने देख लिया था पहले सुह मात का सीडिया अभिस को हम जोड देंगे आदे जोड़ने के बाद इसको हम चलागे चे करेंगे अगर हमारा चल जाता है समयलो कि यह हमारा बन गया भाधर कि इसको मझबूती हम लगा लेंगे हिला डुला के देख लेंगे की हिलटता तो नहीं हिलनेरे पर मजबूती सदोड़ेंगे अब हम ये जो फ्यू जूआ हिस्सा था उसमें हम पलस लगा देंगे इसको फ्रस का बढ़ा देंगे अलगि यह से लगए इसको ठीक देगा यह देखिए बढ़िया हवा दे रहा है इसको उल्टा करके देखते हैं यह देखे बहुत स्पीड में आप इसका फैन चला है यह बील डीसी फैन है इसलिए इसका आर्पिम ज्यादा है अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे व अरूब ग्रफ्ड़म एची में परफ्ड़ आता है तो हमारे बाहले लुद्ट साउब हुआ इसका जड़ता की अजह कोईड़ा थाएं पाता है घुआंगा रहा है तो हमारे जड़ प्रूब आता है अएवल देखते है इसलिए बूदस्ट यह से तो आता है जड़ता है